Hello friends, welcome to BEST English Classes. मैं हूं प्रतीक तंवर और आज हम पढ़ रहे हैं Wallace Stevens की लिखी poem anecdote of the jar. Anecdote का मतलब होता है किस्सा, एक जार का किस्सा। तो ये जो पोयम है इसमें जो स्पीकर है वो एक जार को टेनेसी नाम की जगह की एक पहाड़ी पर रख देता है और उसके बाद जो नेचुरल वर्ल्ड है, आसपास की जो दुनिया है, वो ग्रो होने लगती है उसके आसपास। और धीरे-धीरे ये जो ऑब्जेक्ट है जार, वो एक तरह का राजा बन जाता है वहाँ पे। देखिए, Wallace Stevens की ज़्यादातर पोएम्स एक पहेली होती हैं, उसके कई गूढ़ अर्थ होते हैं, कई अंदर की बातें उसमें छुपी हुई होती हैं और कई दशकों से लोग इसके अलग-अलग इंटरप्रिटेशन निकालते आए हैं। स्टीवनसन का जो, स्टीवंस का जो ज़्यादातर काम है वो सिंबॉलिक होता है। ये भी उनकी जो फर्स्ट बुक आई थी हारमोनियम, उसी में से ली गई है पोएम। अब हम इसको देखते हैं। इसका पहला सेंटेंस है, I placed a jar in Tennessee and round it was upon a hill. जो स्पीकर है वो एक राउंड जार को टेनेसी के पहाड़ी के टॉप पे रख देता है। It made the slovenly wilderness surround that hill. उस जार ने एक अजीब सी विल्डरनेस आसपास ग्रो कर ली थी उस पहाड़ी पर। The wilderness rose up to it and sprawled around, no longer wild. और जब वो विल्डरनेस उसके आसपास और उगती गई, पहाड़ी पर यहाँ वहाँ फैलती गई, तो अब वो इतनी ज़्यादा बड़ी हो गई थी कि अब वो पालतू नहीं थी या डोमेस्टिकेटेड नहीं थी, यानी वो जंगली थी। The jar was round upon the ground and tall and of a port in air. ये जो गोल जार था ग्राउंड के ऊपर पड़ा था on top of the hill, ये लंबा था और अंदर से खाली था। It took dominion everywhere, the jar was grey and bare. तो डोमिनियन का मतलब होता है रूल करना जैसे। तो ये जो जार था ये राजा बन गया हर चीज़ का। ये ग्रे रंग का था और अंदर से खाली था। जार नेचर का पार्ट नहीं था जैसे कि आसपास के पक्षी और पौधे थे। It did not give off bird और बुश, बुश यानी झाड़ी, नथिंग एल्स इन टेनेसी। तो ये थी ये छोटी सी पोएम। टोटल बारह लाइनें थी इसमें, तीन स्टैंजा थे। इसकी थीम की बात करें तो ह्यूमैनिटी वर्सेस नेचर इसकी थीम है।
एक ह्यूमन मेड ऑब्जेक्ट जो एक जार है उसको नेचर के बीच में बीच में रखा हुआ है और आसपास उसके नेचर ग्रो हो रहा है। अब इसमें अगर सिंबल्स की हम बात करें तो ये जार किस चीज़ को रिप्रेजेंट कराता है, बताता है, ये एक लंबी डिबेट है, बट ऐसा लगता है कि ये ह्यूमैनिटी को रिप्रेजेंट कर रहा है, सिविलाइजेशन को। और जो विल्डरनेस आसपास दिखाई गई है वो नेचुरल वर्ल्ड है, और ये बताया गया है कि नेचुरल वर्ल्ड के अंदर कैसे ह्यूमैनिटी डोमिनेट हो रही है। आसपास के फॉरेस्ट हट गए हैं और उनके बीच में बड़ी-बड़ी सिटीज़ हैं। बहुत सारे पॉइटिक डिवाइसेस हमें इसमें देखने को मिले, जैसे लाइन थ्री और फोर में स्लोवनली और सराउंड, ये दो वर्ड आते हैं, दोनों एस से स्टार्ट होते हैं। ऐसे ही लास्ट में इलेवेंथ लाइन में बर्ड और बुश, ये दोनों बी से स्टार्ट होते हैं, तो ये एक एलिट्रेशन है। अब मैंने आपको पहले ही बताया कि टोटल बारह लाइनें हैं, तीन क्वाट्रेन्स हैं इसमें, यानी चार चार लाइन के तीन स्टेंजा इसके अंदर हमें देखने को मिलते हैं। मीटर की बात करें तो ये आयम्बिक टेट्रामीटर फॉर्म में है। राइम स्कीम इसमें कोई एक जैसी राइम स्कीम नहीं है। यदि हम इसकी सेटिंग की बात करें तो ये जो साउथ ईस्टर्न यूएस है, साउथ ईस्टर्न यूनाइटेड स्टेट्स, वहाँ टेनेसी नाम का एक स्टेट है जो रूरल एरिया है, उसकी हिल पर ये है। आई होप ये आपको समझ में आ गया होगा। यदि आपको हमारा काम पसंद आता है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। आप लिटरेचर के स्टूडेंट हैं तो ये चैनल आपके बहुत काम आ सकता है। इसकी प्लेलिस्ट ज़रूर चेकआउट करें। बेल बटन को हिट करें ताकि रेगुलर वीडियोस आपको मिल पाएँ। अपने फ्रेंड्स के साथ, क्लासमेट्स के साथ इसे शेयर भी करें और कमेंट बॉक्स में फीडबैक देंगे तो मुझे और वीडियोस बनाने के लिए मोटिवेशन मिलेगा। Thank you so much, all the best for your exams. फिर मिलेंगे एक और टॉपिक के साथ।